हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट रखने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि आप जितने भी लोग हैं जो कि husband है यानी पुरुष हैं, आपके लिए जितना जरूरी वो जजमेंट है जो कि आपके फेवर में आता है, उतना ही जरूरी वो भी जजमेंट है जो कि आपके अगेंस्ट आता है। क्योंकि यदि आप फेवर फेवर वाली सारी चीजें जानते जाएंगे और अगेंस्ट वाली चीजें जानेंगे ही नहीं, तो ये तो बिल्कुल वो बात हो गई कि हम आंख बंद करके आगे बढ़ रहे हैं, यानी हमको पता ही नहीं कोर्ट में प्रैक्टिकली चीजें कैसे होती हैं। तो दोस्तों, आंख बंद करने से सच्चाई तो बदलती नहीं, इसलिए ज़्यादा अच्छा हम सभी लोगों के लिए यह है कि हम दोनों ही प्रकार के जजमेंट्स को इक्वल तरजीह दें, दोनों की ही आपके लिए समान इंपॉर्टेंस है। और इसलिए दोस्तों बहुत ही पॉजिटिवली आपको सारी चीज़ों को, सारी इंफॉर्मेशन को लेना चाहिए। केवल तभी जब आप अपने माइंड को ब्रॉडर रख करके चलेंगे तभी आप इन समस्याओं से बाहर आ सकते हैं। बहुत दोस्तों, अब देखिए, आपने देखा होगा कि कई सारे मामलों में आप लोगों की क्वेरी होती है कि सर मेरी wife कहती है कि मैं तुम्हें divorce नहीं दूंगी, और मैंने बहुत सारे वीडियोज में भी आप लोगों को बताया कि भाई देखिए, divorce देना या ना देना वो किसी पार्टी के हाथ में नहीं है, बल्कि वो पूरी तरह से कोर्ट के ऊपर निर्भर करता है। कोर्ट पूरे मामले के मेरिट को देखते हुए फैसला करती है कि divorce की डिग्री दी जानी चाहिए या आपका divorce का केस खारिज कर दिया जाना चाहिए। केवल दूसरी पार्टी के कहने पर ऐसा नहीं होगा, सिचुएशंस और इवेंट्स देखे जाते हैं। तो आज का ये जो निर्णय मैं आपको बताने वाला हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हर एक इवेंट पर ध्यान दिया है और हर एक इवेंट पर मैं भी आपका ध्यान दिलाने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार की जानकारियां निरंतर मैं आपके लिए लाता रहता हूं। चलिए दोस्तों, पहले आपको मामले के फैक्ट्स बताता हूं। 1972 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई थी। उसके तीन साल के बाद उनको एक बेटी हुई और कुछ समय के बाद ही उनके बीच में आपसी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और वो लोग अलग रहने लगे। 1981 से पत्नी अलग रहने लगी और अपनी अलग जॉब करने लगी। 1989 में husband ने अपनी तरफ से divorce का केस फाइल किया on the basis of mental cruelty and desertion. अब दोस्तों, जब ये केस पूरा चला तो husband का जो केस था वो डिसमिस हो गया, यानी कि लोअर कोर्ट ने उसकी divorce का जो केस था उसको डिसमिस कर दिया। अब husband इसके खिलाफ गया अपील में हाई कोर्ट, लेकिन हाई कोर्ट ने भी पूरे मामले को देखने के बाद जो husband की अपील थी उसको निरस्त कर दिया। अब इसके खिलाफ जो husband था वो आया माननीय सुप्रीम कोर्ट। अब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कैसे कैसे सारे फैक्ट्स को देखा वो हमारे लिए, हम सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर पत्नी ने आकर यह भी कह दिया कि मैं तो साथ रहना चाहती हूं, लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उसकी बात को नहीं माना। क्यों नहीं माना, उस पर हम विचार करते हैं। अब देखिए दोस्तों, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने माना, यह बिल्कुल क्लियर है कि दोनों ही पक्ष का 1981 से अलग रह रहे हैं। हालांकि दूसरी पार्टी के द्वारा यह कहा गया है कि जो पत्नी आखिरी निवास करी है पति के साथ वो 1989 में की है, लेकिन जो पूरी हिस्ट्री देखी सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई इनके बीच में तो कई सारे क्रिमिनल केसेज भी चल रहे हैं और ये पॉसिबल नहीं है कि साथ में रहते हुए इतने सारे केसेस की प्रोसीडिंग चल रही हो। तो कोर्ट ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया और इसी फैक्ट्स को कंसिडर किया कि 1981 से दोनों लोग अलग रह रहे हैं। अब कोर्ट ने अगला फैक्टर यह देखा कि दोनों की ही एज इस समय पे 49 प्लस हो चुकी है और दोनों ही पक्षकार 1981 से अलग रह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कोर्ट ने जो ऑब्जर्व करी वो ये की कि पूरे मामले की हिस्ट्री ये बताती है कि जो wife है, wife ने अलग अलग क्रिमिनल केसेज अपने husband पर किए हुए हैं जो कि बाद में सस्टेन नहीं हो पाए। ऐसे में हाई कोर्ट की जो फाइंडिंग्स है वो जस्टिफाइड नहीं लगती हैं। साथ ही हाई कोर्ट ने इस बात पर भी ध्यान नहीं दिया कि wife ने एलिगेशन लगाया था कि इसने किसी और के साथ शादी कर ली है, उसके साथ रह रहा है, इस प्रकार के बेसलेस एलिगेशन भी इसमें लगाए गए हैं। इस बात को भी हाई कोर्ट ने ध्यान में नहीं रखा है। अब यहां पर जो पति था वो ये भी ऑफर कर रहा था कि भाई ऐसा है, मैं वन टाइम एलिमनी देने को भी तैयार हूं, मेरे को divorce की डिग्री दे दी जाए। और जो पत्नी थी वो माननीय सुप्रीम कोर्ट में ये कह रही थी कि नहीं, मुझे तो साथ में रहना है। तो कोर्ट ने कहा अब इतनी सारी लिटिगेशन हो चुकी है, इतना टाइम बीच में बीत चुका है, इतने लंबे समय के बाद पत्नी का ये कहना कि मुझे साथ में रहना है, ये बात रीजनेबल नजर नहीं आती है। और पत्नी का जो सजेशन था उसको मानने से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया और husband के फेवर में divorce की डिग्री ग्रांट कर दी। तो फाइनली ये हुआ कि husband को divorce मिल गया, पत्नी की बात नहीं सुनी गई। मैक्सिमम केसेज में आप लोग यही कहते हो कि भाई मेरी पत्नी कह रही है कि मैं तो तुझे divorce नहीं दूंगी, या कई बार लेडीज बात करती हैं तो वो भी ये कहती हैं कि मेरा husband कह रहा है मैं तो तुझे divorce नहीं दूंगा, तेरी लाइफ खराब करूंगा। तो यहां पर यह बात बिल्कुल क्लियर है कि ये किसी पार्टनर के हाथ में नहीं है, पूरी तरह से कोर्ट के हाथ में है कि कोर्ट आपके मामले के फैक्ट्स को देखने के बाद किस निर्णय पर पहुंचती है। आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप पूरे मामले को जान सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.